Hello Friends, Welcome back to my channel दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आपके पास Genshin Impact में ये गेम का Error आ रहा है Fail to Unzip Game File तो आप इस Error को कैसे easily remove कर सकते हैं तो बहुत simple step है आप इस step को follow कीजिए सबसे पहले दोस्तो आपको जो है Tax Manager ओपन करना है आपको इसको end attacks के ओपर किलिक कर देना है उसके बाद यहां पर ये game close हो जाएगा फिर आप इसको close कीजिए उसके बाद आपको जो है Windows के search bar में type करना है Genshin Impact उसके बाद आपको इसको right click करना है Open file location पर click करना है उसके बाद आप यहां पर इसको select कीजिए फिर right click करना है आपको उसके बाद यहां पर open file location के ओपर click करना है आप यहां पर देख सकते है folder open हो गया है फिर आपको यहां पर Genshin Impact game का folder है आप इसको open कीजिए और यहां पर आपको एक zip file show हो जाएगी तो यहां पर उस zip file को आपको delete कर देना है यह zip file जो है 50 GB या 20 GB की हो सकती है तो अगर आपके पास limited data है तो आप इसको delete मत करिए अगर आपके पास unlimited data है तो आप इस file को delete कर सकते हैं उसके बाद आप इस window को close कीजिए फिर दोस्तों आपको Windows के search bar में type करना है Gension Impact राइड क्लिक कीजिए और यहां पर open file location के ऊपर क्लिक कीजिए इसके बाद आपको यहां पर इसको फिर से select करकर राइड क्लिक करना है इसके बाद आपको यहां पर प्लिक करना है फिर आप यहां पर compatibility टैब में आईे उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं इन दोनों बॉक्स में आपको चेक करना है Disable Full Screen Optimization और यहाँ पर Run This Program as an Administrator Select करकर आप जो है Apply के उपर किलिक करकर OK के उपर किलिक कीजिए फिर दोस्तों आप जो है इस विंडो को Close कीजिए उसके बाद आप अपने PC को एक बार Restart कीजिए प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाएगी उमेध है आपको वीडो पसंद आगया हो तो प्लेस लाइक कर देना और इसी तरह के वीडोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए